साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है आत्म नियंत्रण। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, लंका के युद्ध के कुछ वर्षों के बाद एक बार अगस्त्य मुनि अयोध्या आए। श्री राम जी ने उनका आदर सत्कार किया और उन्हें आसन दिया। राज्यसभा में श्री राम अपने भ्राता भरत, शत्रुघ्न और देवी सीता के साथ मौजूद थे। बात करते करते लंका युद्ध का प्रसंग आया। भरत ने बताया कि उनके भ्राता श्री राम ने कैसे रावण और कुंभकर्ण जैसे प्रचंड वीरों का वध किया और लक्ष्मण ने भी इंद्रजीत और अतिकाय जैसे शक्तिशाली असुरों को मारा। अगस्त्य मुनि बोले, हे भरत, रावण और कुंभकर्ण निसंदेह प्रचंड वीर थे, किंतु इन सबसे बड़ा वीर तो मेघनाथ ही था। उसने अंतरिक्ष में स्थित होकर इंद्र से युद्ध किया था और उन्हें पराजित कर लंका ले आया था। तब स्वयं ब्रह्मा जी ने इंद्रजीत से दान के रूप में इंद्र को मांगा, तब जाकर इंद्र मुक्त हुए थे। लक्ष्मण ने उनका वध किया, इसीलिए सबसे बड़े योद्धा लक्ष्मण हुए हैं। और ये भी सच है कि इस पूरे संसार में मेघनाथ को लक्ष्मण के अलावा कोई और मार भी नहीं सकता था, यहाँ तक कि श्री राम जी भी नहीं। भरत को बड़ी हैरानी हुई, लेकिन भाई की वीरता की प्रशंसा से वो खुश थे। उन्होंने श्री राम से पूछा कि क्या ये बात सच है? जब भगवान श्री राम जी ने इसकी पुष्टि की तो भी भरत के मन में जिज्ञासा पैदा हुई कि आखिर अगस्त्य मुनि ऐसा क्यों कह रहे हैं कि इंद्रजीत का वध रावण से ज़्यादा मुश्किल था। उन्होंने पूछा, हे महर्षि, अगर आप और भैया ऐसा कह रहे हैं तो ये बात सच ही होगी, और मुझे इस बात की खुशी भी है कि मेरा भाई लक्ष्मण विश्व का सर्वश्रेष्ठ योद्धा है, किंतु फिर भी मैं ये जानना चाहता हूँ कि आखिर ऐसा क्या रहस्य है कि मेघनाथ को लक्ष्मण के अलावा कोई और मार नहीं सकता था। अगस्त्य मुनि ने कहा, हे भरत, मेघनाथ ही विश्व का इकलौता ऐसा योद्धा था जिसके पास विश्व के समस्त दिव्यास्त्र थे। उसके पास तीनों महास्त्र, ब्रह्मा जी का ब्रह्मास्त्र, नारायण का नारायणास्त्र और भगवान शिव शंकर का पाशुपतास्त्र भी था, और उसे ये वरदान भी था कि उसके रथ पर रहते हुए उसे कोई पराजित नहीं कर सकता था। इसी कारण वो अजेय था। उस समय संसार में केवल एक वही योद्धा था जिसने अतिमहारथी योद्धा का स्तर प्राप्त किया था। ये सच है कि उसके समान योद्धा वास्तव में कोई और नहीं था। उसने स्वयं भगवान रुद्र से युद्ध की शिक्षा ली और सारे दिव्यास्त्र प्राप्त किए। भगवान रुद्र ने स्वयं ही उसे रावण से भी महान योद्धा बताया था और उसकी शिक्षा पूरी होने के बाद कहा था कि वो एक संपूर्ण योद्धा बन गया है और संसार में तो उसे कोई परास्त नहीं कर सकता। उन्होंने यहाँ तक कहा कि उन्हें संदेह है कि स्वयं वीरभद्र भी मेघनाथ को परास्त कर सके। इसके अतिरिक्त उसकी परम पवित्र पत्नी सुलोचना का सतीत्व भी उसकी रक्षा करता था। इस पर भरत ने कहा, हे महर्षि, आपके मुख से मेघनाथ की शक्ति का ऐसा वर्णन सुनकर विश्वास हो गया कि वह वास्तव में महान योद्धा था। किंतु बात अगर केवल दिव्यास्त्र की है तो भगवान श्री राम जी के पास भी तो सारे दिव्यास्त्र थे। उन्होंने भी त्रिदेवों के महास्त्र प्राप्त किए। साथ ही महाबली हनुमान जी को भी ये वरदान था कि उन पर किसी भी अस्त्र शस्त्र का प्रभाव नहीं होगा और उनके बल और पराक्रम का कहना ही क्या। लक्ष्मण निसंदेह महाप्रचंड योद्धा थे और उनके पास भी सभी दिव्यास्त्र थे, किंतु उसे पाशुपास्त्र का तो ज्ञान ही नहीं था जिसका ज्ञान मेघनाथ को था। फिर भी लक्ष्मण किस प्रकार मेघनाथ का वध करने में सफल हुए और आपने ऐसा क्यों कहा कि केवल लक्ष्मण ही मेघनाथ का वध कर सकते थे? इस पर अगस्त्य मुनि ने कहा, आपका कथन सच है। जितने दिव्यास्त्र मेघनाथ के पास थे उतने लक्ष्मण के पास नहीं थे, किंतु इंद्रजीत मेघनाथ को ये वरदान था कि उसका वध वही कर सकता है जिसने चौदह वर्षों तक ब्रह्मचर्य का पालन किया हो, चौदह वर्षों तक जो सोया ना हो, चौदह वर्षों तक जिसने भोजन ना किया हो, चौदह वर्षों तक किसी स्त्री का मुख जिसने ना देखा हो। पूरे संसार में केवल लक्ष्मण ही ऐसे थे जिन्होंने मेघनाथ के वरदान की इन शर्तों को पूरा किया था। इसी वजह से केवल वही मेघनाथ का वध कर सकते थे। तब श्री राम जी बोले, हे गुरुदेव, मेघनाथ और लक्ष्मण दोनों के बल और पराक्रम से मैं अवगत हूँ। अगर शक्ति की बात की जाए तो निसंदेह इन दोनों की तुलना कोई नहीं थी। लक्ष्मण के ब्रह्मचारी होने की बात मैं समझ सकता हूँ, किंतु मैं वनवास काल में चौदह वर्षों तक नियमित रूप से लक्ष्मण के हिस्से का फल फूल उसे देता रहा। मैं सीता के साथ एक कुटी में रहता था और बगल की कुटी में लक्ष्मण था। मैं, सीता और लक्ष्मण अधिकतर समय साथ में ही रहते थे। फिर भी लक्ष्मण ने सीता का मुख भी ना देखा हो, भोजन न किया हो और चौदह वर्षों तक सोए ना हो, ऐसा कैसे संभव है? अगस्त्य मुनि सारी बात समझ गए। वो मुस्कुराए, फिर वो समझ गए कि भगवान क्या चाहते हैं। दरअसल सभी लोग सिर्फ श्री राम का गुणगान करते थे, लेकिन प्रभु श्री राम जी चाहते थे कि लक्ष्मण के तप और वीरता की चर्चा भी अयोध्या के घर घर में हो, तभी ऐसा पूछ रहे हैं। उन्होंने कहा, क्यों ना स्वयं लक्ष्मण से इस विषय में पूछा जाए। लक्ष्मण को बुलाया गया। सभा में आने पर लक्ष्मण ने सबको प्रणाम किया और फिर श्री राम जी ने लक्ष्मण को कहा, प्रिय भाई, तुमसे जो भी पूछा जाए उसका जवाब सच देना। हम तीनों चौदह वर्षों तक साथ रहे, फिर तुमने सीता का मुख कैसे नहीं देखा? फल दिए गए फिर भी तुम अनाहारी कैसे रहे और चौदह वर्षों तक तुम सोए कैसे नहीं? लक्ष्मण ने कहा, भैया, जब हम भाभी को तलाशते हुए ऋष्यमूक पर्वत गए तो सुग्रीव ने हमें उनके आभूषण दिखाकर पहचानने को कहा। तो आपको स्मरण होगा कि मैं तो सिवाय उनके पैरों के नुपुर के कोई आभूषण नहीं पहचान पाया था, क्योंकि मैंने कभी भी उनके चरणों के ऊपर देखा ही नहीं था। मैं तो भाभी को केवल उनके चरणों से पहचानता हूँ। उसके अतिरिक्त मैंने वनवास के समय शूर्पणखा एवं बाली की भार्या देवी तारा को ही देखा था, किंतु एक तो वो अनायास ही मेरे सामने आ गई थी और दूसरा वो दोनों पूर्ण मनुष्य नहीं थी। शूर्पणखा राक्षसी थी और तारा वानर जाति की। रही बात निद्रा की, तो जब आप और माता एक कुटिया में सोते थे तो मैं रात भर बाहर धनुष पर बाण चढ़ाए पहरेदारी में खड़ा रहता था। निद्रा ने मेरी आंखों पर कब्जा करने का प्रयास किया तो मैंने निद्रा को अपने बाणों से बेध दिया था। तब निद्रा देवी ने हार कर स्वीकार करते हुए मुझे वचन दिया कि वो चौदह सालों तक मुझे स्पर्श नहीं करेंगी, किंतु जब आपका अयोध्या में राज्याभिषेक हो रहा होगा तब वो मुझे घेरेंगी। आपको याद होगा कि राज्याभिषेक के समय जब मैं आपके पीछे छत्र लेकर खड़ा था तब निद्रा के कारण मेरे हाथ से छत्र गिर गया था। निद्रा देवी को दिया वचन के कारण ही मैं आपका राज तिलक भी नहीं देख सका था, क्योंकि मैं सो गया था। अब निराहारी रहने की बात भी सुनिए। मैं जो फल फूल लाता था माता उसके तीन भाग करती थी। आप सदैव एक भाग मुझे देकर कहते थे, लक्ष्मण फल रख लो। आपने कभी फल खाने को नहीं कहा, फिर बिना आपकी आज्ञा के मैं कैसे खाता? मैंने उन्हें संभाल कर रख दिया। सभी फल उस कुटिया में अभी भी रखे होंगे। गुरु विश्वामित्र से मैंने एक अतिरिक्त विद्या का ज्ञान लिया था, बिना आहार लिए जीने की विद्या। उसके प्रयोग से मैं चौदह साल तक अपनी भूख को नियंत्रित कर सका। श्री राम जी ने आश्चर्य में पड़ते हुए कहा, तो क्या सारे वनवास काल के फल वही हैं? तब लक्ष्मण ने कहा, नहीं भैया, उनमें सात दिन के फल कम होंगे। तब श्री राम जी ने कहा, इसका मतलब तुमने सात दिन तो आहार लिया था ना? इस पर लक्ष्मण ने कहा, भैया सात दिन के फल कम इस कारण है क्योंकि उन सात दिनों में फल आए ही नहीं थे। जिस दिन हमें पिताजी के स्वर्गवासी होने की सूचना मिली हम निराहारी रहे। जिस दिन रावण ने माता का हरण किया उस दिन फल लाने कौन जाता? और जिस दिन समुद्र की साधना कर आप निराहारी रहे उससे राह मांग रहे थे। जिस दिन हम इंद्रजीत के नागपाश में बंद कर दिन भर अचेत रहे। जिस दिन इंद्रजीत ने मायावी सीता का शीश काटा था और हम शोक में रहे। जिस दिन रावण ने मुझे शक्ति मारी और मैं पूरा दिन मरणासन रहा। जिस दिन आपने रावण का वध किया उस दिन हमें भोजन की सुध कहाँ थी। लक्ष्मण के जीवन का ऐसा त्याग और सतचरित्र देखकर वहां उपस्थित सभी लोग साधु साधु कह उठे। भरत ने भरे हुए कंठ से कहा, तुम धन्य हो लक्ष्मण, वास्तव में ऐसा कठिन तप केवल तुम ही कर सकते थे और केवल तुम ही इंद्रजीत का वध करने योग्य थे। कदाचित इसी कारण मुझे या शत्रुघ्न को भैया के साथ वन जाने का सौभाग्य नहीं मिला, क्योंकि ऐसा संयम केवल तुम्हारे लिए संभव है। श्री राम जी ने गदगद होकर लक्ष्मण को गले से लगा लिया और कहने लगे, प्रिय लक्ष्मण, वास्तव में तुम जैसा भाई मिलना कठिन ही नहीं, असंभव है। तुम्हारा ये आत्म नियंत्रण किसी तपस्या से कम नहीं। तुम्हारी इसी तपस्या के कारण हम रावण को पराजित करने में सफल हो पाए। वास्तव में तुम ही इस विश्व के सर्वश्रेष्ठ योद्धा हो और जब तक ये संसार रहेगा तुम्हारी सतचरित्रता सबका मार्गदर्शन करती रहेगी। साध संगत जी, अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.